करोप्रकन मुख्याले परिशर में एक दिवसीय रोजगार सब मार्थ देशन मेला का उद्धाटन मंत्री हाजिव सनंसारी ने किया करोप्रखन मुख्याले परिशर में एक दिवसी रोजगार सर मार्क दर्शन मेला का उद्खाटन सोमवार को जारकन सरकार के अल्प संक्यक कल्यान निबंधन मंत्री हाजीव सननसारी वा प्रखन विकास प्रदादिकारी अमल ची ने दीप प्रजवलित कर वधिवत सुभारम किया इस दोरान विविन कमपनियों के द्वारा रोजगार हितु प्रसिक्षन के लिए स्टॉल लगाए गए थे जहां प्रसिक्षित बेरोजगारों की भीर उमर पड़ी थी वही मंत्री हाजिव सननसारी ने ग्रामीनों से बात चित कर उनकी समझ्याओं का समधान करने की बात कही साथ ही ग्रामीनों के सिकायतों के त्वरित समधान को लेकर आला अधिकारियों को आवश्यक व उचित निर्देश दिये वही मंत्री हाजी सिननसारी ने कहा कि सरकार की नियम और नीती के अनुसार गरीब गुर्बा का काम सुचारो रूप से किया जाएगा विद्भा पिंशन, राशनकार्ट, आवास और किशानों के हर सुविधा का प्रयास किया जाएगा हिमन सरकार गरीबों की सरकार है बिना भेद भाव काम करने को लक्ष रखकर आए आगे बढ़ रही है विवागी इस तर पर रोजगार वीले का आयोजन कर कमपनी और युवाओं के बीच कड़ी का काम किया जा रहा है युवाओं को जिस छेतर में रोजगार उपलब हो रहा है उसमें वे अपनी उर्जा का परियोग कर अवसर से लाब उठाएं नियूंतम सैक्षनिक योगिता दसवी पास रखी गई है वहीं प्रकण विकस पदादिकारी अमल जी ने कहा कि सरकार के द्वारा रोजगार का मार्ग दर्शक मेला का आयोजन कर बेरोजगार को निबंधन किया जा रहा है ताकि सभी को रोजगार उपलब कराया जा सके मौके पर जामूमू प्रकण अध्यक्ष कंगलू मरांडी यूवा नेता राहू सिंग समित सैक्षों की संख्या में बेरोजगार उपस दित थे जबकि कारिक्रिम का संचालन विश्विनात रवानी ने किया